Welcome to complete Node JS authentication system development series और ये हमारी सीरीज का फिफ्थ पार्ट है और इसके अंदर हम बनाने वाले हैं registration api. देखिए यहाँ पे हमने ये Postman Collection क्रिएट किया था जिसके अंदर हमने एक एंड पॉइंट ऐड किया था जो कि था हमारा रजिस्ट्रेशन का एंड पॉइंट, और इसके अंदर हमने ये पांच प्रॉपर्टी थी जो कि डाली थी और इसको हम आज यहाँ पे यूज करने वाले हैं। और यहाँ पे हम registration api बना के देखेंगे और इस registration api के अंदर हम बहुत सारी चीजें कवर करने वाले हैं, जैसे कि ये जो बॉडी वैलिडेशन है वो कैसे किया जाता है, फिर यहाँ पे कुछ चेक्स हम यहाँ पे लगाने वाले हैं, साथ में ये जो फोन नंबर का जो पार्सिंग है वो भी कैसे किया जाता है, और ये पासवर्ड इंक्रिप्शन की जो टेक्निक होती है वो भी हम यहाँ पे अंडरस्टैंड करेंगे। और साथ में ही हमारा जो यूजर रजिस्टर होगा, जिसने भी यहाँ पे जो भी ईमेल एड्रेस डाला होगा उसको हम यहाँ पे एक ईमेल भी सेंड करने वाले हैं। तो ये जो सारा कोड है वो हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो चलिए अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी चलते हैं हम वी एस कोड के अंदर और आपको जो सबसे पहला जो काम करना है registration api क्रिएट करने के लिए वो है हमारा एस आर सी फोल्डर के अंदर चलना है एंड उसके बाद यहाँ पे हमने एक राउटर क्रिएट किया है उसके अंदर जाना है। नाउ ये जो राउटर है उसके अंदर आपको एक एंड पॉइंट क्रिएट करना है जो कि हमारा इस पोस्टमैन के अंदर डिफाइंड है, जो कि है स्लैश रजिस्टर। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम सिंपली एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे राउटर डॉट राउट और ये जो राउट है वो है हमारा स्लैश रजिस्टर। अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये एक पोस्ट रिक्वेस्ट है, तो हमें यहाँ पे एक पोस्ट मेथड यहाँ पे क्रिएट करनी होगी। तो यहाँ पे हम लिखते हैं API controller dot register. Now आपको ये यहाँ पे एरर देगा कि ये रजिस्टर नाम का कोई फंक्शन यहाँ पे एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो अभी हमें क्या करना होगा, हमारा ये जो कंट्रोलर है उसके अंदर जाके हमें ये जो एपीआई कंट्रोलर है वहाँ पे आप देखिए हमारे पास पहले से ही दो कंट्रोलर यहाँ पे क्रिएट किए हुए हैं जो कि हमारे बेस टेम्पलेट में थे, और अभी हमें यहाँ पे थर्ड ऐड करना है जो कि होगा हमारा रजिस्टर कंट्रोलर। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे रजिस्टर लिखूंगा एंड then ये जो पूरा कोड है उसको यहाँ से मैं सेल्फ से कॉपी करूंगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। नाउ हमारा ये जो बेसिक यहाँ पे कोड कंट्रोलर सेटअप का वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है और अभी हमें यहाँ पे एक चेंज करना है और वो चेंज ये है कि हमारा ये जो रजिस्टर एपीआई है वो कुछ क्रिएट कर रहा है। बेसिकली हम यहाँ पे यूजर को ऐड करने वाले हैं, यहाँ पे रजिस्टर करने वाले हैं। तो उस केस में जब भी हम कुछ ऐड करते हैं हमारे डेटाबेस के अंदर तो उस केस में हमें यहाँ पे 201 स्टेटस कोड सेंड करना होता है, तो वो हमने यहाँ पे चेंज कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें टर्मिनल को ओपन करना है और अभी हम यहाँ पे रन करेंगे npm run dev जो कि हमारा स्क्रिप्ट कमांड है। अभी आप यहाँ पे चलिए इस पोस्टमैन के अंदर और यहाँ पे अभी हम सिंपल यहाँ पे सेंड करने वाले हैं। तो जैसे ही मैं यहाँ पे सेंड करूंगा तो मुझे यहाँ पे मिल रहा है 201 क्रिएटेड और यहाँ पे हमारा जो बेस टेम्पलेट है उसके अंदर से पूरा रिस्पॉन्स यहाँ पे सेंड हो रहा है जो कि हमने ये जो हमारा कंट्रोलर है उससे यहाँ पे सेंड करवाया हुआ है। तो ये जो registration की एपीआई है उसके अंदर हमें जो टास्क परफॉर्म करना है वो मैं यहाँ पे लिस्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं एक टू डू क्रिएट कर रहा हूँ और उसके अंदर अभी मैं यहाँ पे बारी बारी से कमेंट डालने वाला हूँ कि हमें कौन कौन से टास्क है जो इस registration api के लिए क्रिएट करने होंगे। तो यहाँ पे मैं जो पहला टास्क डालूंगा वो तो है हमारा बॉडी वैलिडेशन। उसके बाद हमारा जो सेकंड काम है वो है हमारा phone number parsing and validation. Then third जो काम है वो हमारा टाइम जोन को गेट करना। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ टाइम जोन हम यहाँ पे डिराइव करेंगे और वो कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद हम यहाँ पे चेक करेंगे कि हमारा जो यूजर है एक्चुअली यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो registration की एपीआई उसके अंदर हम यहाँ पे ईमेल एड्रेस ले रहे हैं, लेकिन हमें यहाँ पे एक चेक भी डालना होगा कि ये जो ईमेल एड्रेस है उसी सेम ईमेल एड्रेस से क्या ये यूजर हमारे डेटाबेस में एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक चेक डालेंगे that check user existence using email address. उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट काम होगा वो होगा हमारा पासवर्ड इंक्रिप्शन। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंक्रिप्टिंग पासवर्ड। देन यहाँ पे हम हमारा जो अकाउंट कंफर्मेशन ऑब्जेक्ट था, तो अगर आपने Database Modeling के अंदर देखा होगा जो कि हमने प्रीवियसली डिस्कस किया था, तो उसके अंदर हमने एक अकाउंट कंफर्मेशन का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था और ये अकाउंट कंफर्मेशन ऑब्जेक्ट जो है उसके लिए कुछ डेटा हमें यहाँ पे प्रिपेयर करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा account confirmation object data. Then यहाँ पे हम लिखेंगे क्रिएटिंग यूजर एंड उसके बाद लास्ट में हम यहाँ पे ईमेल सेंड करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा सेंड ईमेल। तो ये जो हमारा पूरा टू डू लिस्ट है इसी वे में हम यहाँ पे वन बाय वन सारी चीजें इंप्लीमेंट करने वाले हैं इस रजिस्टर एपीआई के लिए। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बॉडी वैलिडेशन से। और अगर आप इस वीडियो के अंदर सोच रहे हैं कि हमारा ये जो डेटाबेस कनेक्शन है वो तो हमने किया ही नहीं, तो एक्चुअली मैं ये किया हुआ है और ये मैंने Project Setup वाले वीडियो में भी बताया था कि आपको अगर इसका डेटाबेस कनेक्शन देखना हो तो ये जो डेटाबेस सर्विस है उसके अंदर हमने ये किया हुआ है। आप यहाँ पे देखिए पूरा जो हमारा बेस टेम्पलेट है उसके अंदर ये सारा सेटअप किया हुआ है मोंगोडीबी डेटाबेस का। और अभी इस वीडियो के अंदर हमें जो मॉडल क्रिएट करना है जो कि हमारा माइंड मैपिंग के अंदर हमने क्रिएट किया था यूजर एंटिटी के लिए, वो भी मॉडल हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे, लेकिन वो थोड़ा आगे जाके करेंगे। तो अगर आप ये चीज सोच रहे थे तो मैं यहीं पे ये क्लियर कर देता हूँ। तो अभी हम यहाँ पे बॉडी वैलिडेशन करते हैं। तो देखिए बॉडी वैलिडेशन के लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ पे एसआरसी के अंदर जाएंगे एंड देन यहाँ पे ये जो हमारा टाइप्स फोल्डर है इसके अंदर हमें एक टाइप क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे मैं एक फाइल क्रिएट करता हूँ जिसमें मैं इसका नाम दूंगा यूजर टाइप डॉट टी एस और इसके अंदर मुझे लिखना है एक्सपोर्ट इंटरफेस और ये जो इंटरफेस होगा उसका हम नाम रखेंगे आई रजिस्टर रिक्वेस्ट बॉडी। और इसके अंदर देखिए क्या चीजें आने वाली है। अगर आप यहाँ पे पोस्टमैन के अंदर जाएंगे तो ये जो हमारा बॉडी था इसको आपको सिंपली कॉपी करना है एंड देन यहाँ पे पेस्ट कर देना है और ये जो ब्रैकेट है इसको हटा देना है। और अभी आप देखिए कि ये जो सारी चीजें है यहाँ पे ये जो name property, email address, phone number and ये पासवर्ड है, ये सारे स्ट्रिंग होने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग कर देता हूँ और ये कंसेंट है वो हमारा होगा बुलियन। तो हमने ये जो हमारा registration का रिक्वेस्ट बॉडी है उसका टाइप यहाँ पे क्रिएट कर लिया है और इसे यहाँ पे एक्सपोर्ट भी कर लिया है।
अभी नेक्स्ट काम जो है हमारा वो है हमारा वैलिडेशन सर्विस को क्रिएट करना। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे सर्विस फोल्डर के अंदर और यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करेंगे वैलिडेशन सर्विस डॉट टी एस। अभी ये जो फाइल है उसके अंदर हम वैलिडेटर को क्रिएट करने के लिए हमने एक लाइब्रेरी इंस्टॉल की थी जो कि थी हमारी जॉय लाइब्रेरी। तो यहाँ पे मैं इसे इंपोर्ट करूंगा, import joi from joi. Now ये जो लाइब्रेरी है इसको इंपोर्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे हम एक वैलिडेशन ऑब्जेक्ट को एक्सपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट कॉन्स्ट और इसका जो हम नाम रखेंगे वो होगा हमारा वैलिडेट रजिस्टर बॉडी। और इसके अंदर अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमने जॉय पैकेज को इंपोर्ट किया उसके ऊपर आपको एक ऑब्जेक्ट मेथड मिलती है, उसका हम यूज करेंगे और इससे सिंपली यहाँ पे कॉल करेंगे। नाउ अभी हमें इसके आगे यहाँ पे एक जेनरिक पास करना है और इसके अंदर अभी हमने ये जो यूजर टाइप्स के अंदर यहाँ पे टाइप क्रिएट किया उसको सिंपली पास करना है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आई रजिस्टर रिक्वेस्ट बॉडी और इसको मुझे स्ट्रिक्टली यहाँ पे फॉलो करना है, इसके लिए मैं यहाँ पे ट्रू करूंगा। नाउ इसके अंदर जैसे आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल स्पेस प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे सजेशंस मिलेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो पहला प्रॉपर्टी है वो है हमारा नेम और इसके अंदर हमें जो इसका जो टाइप होगा वो रखना है जॉय डॉट स्ट्रिंग और इसकी जो मिनिमम लेंथ हम रखने वाले हैं वो है टू और मैक्सिमम जो लेंथ हम रखेंगे वो होगी सेवेंटी टू। प्लस इसको मैं ट्रिम भी करना चाहता हूँ जिससे आगे पीछे की जो स्पेस होगी वो भी यहाँ से हट जाएगी और ये होगा हमारा रिक्वायर्ड, यानी कि ये जो चीज़ है वो हमें चाहिए ही चाहिए। अभी यहाँ पे हमें एक एरर मिल रही है और यहाँ पे दिखा रहा है is not assignable to parameter of type strict schema map. तो इसके पीछे का रीजन है कि हमने यहाँ पे ट्रू किया हुआ है लेकिन इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे हटा देते हैं। और अभी आप देखिए यहाँ पे आपको प्रॉपर सजेशन भी मिलेंगे। तो यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, फटाफट से ये जो ईमेल एड्रेस है उसके लिए भी ये जॉय का ऑब्जेक्ट का स्कीमा जो वैलिडेशन है उसको क्रिएट कर लेते हैं और ये होगी ईमेल और साथ में ये भी होगी रिक्वायर्ड। नाउ इसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो है हमारी फोन नंबर। तो ये भी होने वाला है हमारा स्ट्रिंग प्लस ये भी होगा रिक्वायर्ड। और अगर हम फोन नंबर के मिन मैक्स की बात करें तो इसको हम एज्यूम कर सकते हैं कि कोई भी फोन नंबर है वो एटलीस्ट फोर डिजिट का होगा और मैक्सिमम ये ट्वेंटी डिजिट तक जा सकता है। इसके बाद हमारा जो पासवर्ड है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो पासवर्ड होगा हमारा वो भी होगा अगेन हमारा स्ट्रिंग और इसकी जो मिनिमम लेंथ होगी वो होगी हमारी एट और जो मैक्सिमम लेंथ होगी वो होगी हमारी ट्वेंटी फोर। प्लस इसको हम यहाँ पे ट्रिम करने वाले हैं और यहाँ पे ये होगा रिक्वायर्ड। इसके बाद यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, जो लास्ट हमारा ऑप्शन है जो कि है कंसेंट, तो इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे जॉय डॉट बुलियन और इसका जो वैलिड ऑप्शन होगा वो होगा ट्रू, यानी कि ये ट्रू ही होना चाहिए, इसके सिवा कोई भी वैल्यू यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं है और ये होगा रिक्वायर्ड। अभी ये जो एपीआई है इसके अंदर आप यहाँ पे चाहो तो यहाँ पे एक रेजेक्स भी अप्लाई कर सकते हो। तो उसके लिए आप यहाँ पे डॉट रेजेक्स करके एक चेनिंग मेथड मिलती है जॉय के अंदर, आप इसका यूज करके यहाँ पे एक रेजेक्स अप्लाई कर सकते हो, जिससे आपका ये जो पासवर्ड है वो अगर आप चाहते हो कि इसके अंदर, अ, न्यूमेरिक डिजिट हो, अल्फा न्यूमेरिक डिजिट हो और उसके साथ में यहाँ पे कुछ स्पेशल कैरेक्टर भी हो तो वो चीज़ भी आप यहाँ पे कर सकते हो, लेकिन मैं इसको आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ तो यहाँ पे मैं इसे इम्प्लीमेंट नहीं करने वाला। तो यहाँ पे मैं इसे सेव कर देता हूँ। अभी यहाँ पे हमें एक फंक्शन क्रिएट करना है जो कि होगा हमारा वैलिडेशन के लिए। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ export const validate Joi schema और ये जो फंक्शन होगा इसके अंदर हमारा जो पहला पैरामीटर आएगा वो होगा हमारा स्कीमा और ये होगा जॉय डॉट स्कीमा टाइप का। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जॉय डॉट स्कीमा और यहाँ पे जो इसकी वैल्यू होगी वो होगी एक अननोन टाइप की। अभी ये जो फंक्शन है वो एक जेनरिक फंक्शन होने वाला है, तो ये जो हमारे पैरेंथेसिस है इसके आगे आप लिखेंगे टी, जिससे ये हमारा फंक्शन एक जेनरिक फंक्शन हो जाएगा। और अभी आपको यहाँ पे लिखना है const result equal to schema dot validate और इसके अंदर आप पास करेंगे हमारा जो वैल्यू है उसको। नाउ इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पे रिटर्न करना है और आप रिटर्न क्या करेंगे, पहली चीज तो आप रिटर्न करेंगे वैल्यू, तो यहाँ पे आप लिखेंगे रिजल्ट डॉट वैल्यू और इसको टाइप असाइन करेंगे as a T and then यहाँ पे अगर आप एरर आती है तो ये एरर भी यहाँ पे आप रिटर्न करने वाले हैं, तो यहाँ पे आप लिखेंगे रिजल्ट डॉट एरर। अभी ये जो हमारा फंक्शन है वो हमने इसलिए क्रिएट किया because ये जॉय है उसके ऊपर जो वैलिडेट मेथड आती है वो हमें यहाँ पे ये जो वैल्यू इसका रिटर्न करती है उसका टाइप प्रोवाइड नहीं करती, तो हमने ये जो मेथड है उसको इस पर्टिकुलर अपने कस्टम मेथड के अंदर रैप कर दिया और यहाँ पे ये टाइप यहाँ पे असाइन कर दिया, जिससे हमारा जो TypeScript के अंदर डेवलपमेंट हम करेंगे वो थोड़ा आसान हो जाएगा। अभी ये हमारा जो वैलिडेशन सर्विस है उसका काम यहाँ पे खत्म हो चुका है। तो अभी हम वापस से चलते हैं हमारे एपीआई कंट्रोलर के अंदर और अभी हमें जो सबसे पहला जो काम करना है वो यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये जो हमारी रिक्वेस्ट है उसके अंदर से हमें बॉडी को पार्स करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑब्जेक्ट का हम डिस्ट्रक्चरिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक डिस्ट्रक्चरिंग अप्लाई करूंगा और यहाँ पे लिखूंगा रिक्वेस्ट। नाउ इसके अंदर हमें बॉडी मिल जाती है तो उसका हम यूज करेंगे। बट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें जो बॉडी है उसका टाइप यहाँ पे डिफाइन करना होगा कि एक्चुअली में इसके अंदर कौन से टाइप का यहाँ पे डेटा आने वाला है। तो ये जो टाइप होगा वो यही सेम टाइप का होगा जो कि हमने इसके अंदर यहाँ पे जो यूजर टाइप के अंदर क्रिएट किया है आई रजिस्टर रिक्वेस्ट बॉडी, यही इसका टाइप होने वाला है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ऊपर चलता है और यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंटरफेस आई रजिस्टर रिक्वेस्ट, जो कि एक्सटेंड करेगी हमारे रिक्वेस्ट को जो हमें एक्सप्रेस के अंदर मिलता है। एंड then यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो बॉडी है इसकी टाइप यहाँ पे ओवरराइड करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा बॉडी और यहाँ पे अभी आप क्या करेंगे, हमारी जो हमने कस्टम टाइप यहाँ पे क्रिएट की थी आई रजिस्टर रिक्वेस्ट बॉडी, इसको इंपोर्ट करेंगे। नाउ ये जो हमने आई रजिस्टर रिक्वेस्ट नाम का जो टाइप क्रिएट किया उसको आपको यहाँ पे लिखना है एज एंड देन ये जो हमारा आई रजिस्टर रिक्वेस्ट है उसको यहाँ पे लिख देना है। अभी अगर आप यहाँ पे बॉडी करके यहाँ पे अगर डॉट टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे सजेशन मिलेंगे जो भी हमें यहाँ पे डेटा रिसीव होने वाला है। नाउ इतना हो जाने के बाद ये जो बॉडी वैलिडेशन का पार्ट है उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक मेथड को इंपोर्ट करेंगे जो कि हमने अभी रिसेंटली यहाँ पे क्रिएट की थी हमारी वैलिडेशन सर्विस के अंदर, जो कि थी वैलिडेट चॉइस स्कीमा।
इसको इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे मैं ब्रैकेट लगाऊंगा एंड then यहाँ पे अभी हमें स्कीमा पास करना है। तो इसके अंदर हम जो स्कीमा पास करेंगे वो है हमारा वैलिडेट रजिस्टर बॉडी। तो यहाँ पे मैं अगेन लिखता हूँ वैलिडेट रजिस्टर बॉडी और इसके बाद हमें इसके अंदर वैल्यू पास करनी है। तो ये जो स्कीमा होगा वो किस चीज को यहाँ पे वैलिडेट करेगा, तो हमारी जो बॉडी रिसीव होने वाली है उसको। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ बॉडी एंड then इसके आगे हमें एक जेनरिक पास करना है जिसके अंदर हम यहाँ पे इसका टाइप असाइन करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ I register request body. Now इतना हो जाने के बाद ये जो वैलिडेट जो है स्कीमा नाम की जो मेथड है वो हमें दो वैल्यूज रिटर्न करती है। पहली तो है हमारी एरर और दूसरी है हमारी वैल्यू। तो ये जो वैल्यू है इसके ऊपर अभी हमें टाइप रिसीव होने वाला है। अगर आपको मैं यहाँ पे दिखाऊँ तो आप देखिए वैल्यू डॉट जैसे ही करेंगे तो आपको यहाँ पे सजेशन मिल जाएंगे और ये हो रहा है because हमने ये यहाँ पे कस्टम मेथड यहाँ पे क्रिएट की थी। तो अभी यहाँ पे हमें सबसे पहले तो चेक करना होगा कि क्या कोई एरर है। तो यहाँ पे अगर एरर होगी तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप लिखेंगे रिटर्न HTTP error और इसके अंदर आपको नेक्स्ट फंक्शन यहाँ पे पास करना है एंड then यहाँ पे आप ये जो एरर है उसको भी पास करेंगे। Then third जो पैरामीटर है वो हमारा रिक्वेस्ट एंड then यहाँ पे हमारा जो स्टेटस कोड होगा, क्योंकि ये एक वैलिडेशन एरर है इसके लिए हम इसे पास करेंगे 422। और अभी अगर हम यहाँ पे CLG करके ये जो वैल्यू है इसे प्रिंट करवा के देखें तो अगेन हम क्या करेंगे, यहाँ पे चलेंगे हम इस पोस्टमैन के अंदर और यहाँ पे मैं जैसे ही सेंड करता हूँ तो अभी देखिए ये जो हमारा API है वो हमें यहाँ पे एरर दे रहा है कि ये जो नेम है वो एम्प्टी नहीं हो सकता। तो पहले ही हमारा API accept कर रहा था लेकिन अभी ये नहीं कर रहा है। तो अभी हम यहाँ पे कुछ डमी इन्फॉर्मेशन डालते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ coder BB एंड then यहाँ पे हम जो ईमेल एड्रेस डालेंगे वो मेरा एक ईमेल एड्रेस है जो कि है B B coder guy at the rate Gmail dot com. Now ये जो फ़ोन नंबर है इसके अंदर हम यहाँ पे कंट्री कोड डालेंगे एंड then यहाँ पे मैं कोई भी रैंडम सा फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 999 और ये जो पासवर्ड है उसके अंदर हम यहाँ पे अभी कुछ भी 8 कैरेक्टर का यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ coder at the rate nine nine six five और ये जो कंसेंट है वो ट्रू ही होना चाहिए। देखिए अगर हम यहाँ पे फॉल्स करके ट्राई करेंगे तो भी हमें यहाँ पे एरर मिलेगी कि कंसेंट मस्ट बी ट्रू, तो यहाँ पे हमें इसे ट्रू ही करना होगा। और अभी हम यहाँ पे जैसे ही सेंड करेंगे तो हमें यहाँ पे ये सक्सेसफुल रिस्पॉन्स मिल गया। और आप यहाँ पे देखिए हमने ये जो वैल्यू यहाँ पे प्रिंट करवाई थी जो कि हमारी पूरी वैलिडेट होके यहाँ पे वैल्यू क्रिएट होके आई है वो यहाँ पे हमें पूरा प्रॉपरली प्रिंट होके मिल रहा है। तो हमारा ये जो वैलिडेशन का पार्ट है वो हमने यहाँ पे ख़त्म कर लिया है। तो अभी हमारा जो नेक्स्ट काम है वो है हमारा फ़ोन नंबर का पार्सिंग और उसका वैलिडेशन। तो फ़ोन नंबर को अभी पार्स करने के लिए हमें क्या करना होगा, आप देखिए यहाँ पे हमारे पास एक फाइल है जो कि इस यूटिल के अंदर आपको मिलेगी जो है क्विकर डॉट टी एस। अभी इस फाइल के अंदर आप एक मेथड क्रिएट करेंगे और उस मेथड का आप नाम रखेंगे पार्स फोन नंबर। और ये जो हमारा मेथड है उसके अंदर हम यहाँ पे फ़ोन नंबर को रिसीव करेंगे जो कि होगा एक स्ट्रिंग टाइप का। और अभी हम इसके अंदर क्या करने वाला है, यहाँ पे हम एक ट्राई कैच ब्लॉक लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ट्राई कैच ब्लॉक और अभी यहाँ पे हम लिखेंगे कॉन्स्ट पार्स्ड फ़ोन नंबर और यहाँ पे आप कॉल करेंगे पार्स फ़ोन नंबर मेथड, जो कि हमें यहाँ पे मिलेगी हमारे libphonenumber-js नाम की लाइब्रेरी से, जो कि हमने हमारे Project Setup वाले वीडियो के अंदर इंस्टॉल की थी। और इसके अंदर आप पास करेंगे ये फ़ोन नंबर जो कि हमें फंक्शन पैरामीटर के अंदर से रिसीव होगा। अभी आप यहाँ पे एक चेक लगाएंगे इफ पार्स्ड फ़ोन नंबर, यानी कि पार्स्ड फ़ोन नंबर हमें मिल जाता है तो फिर हम यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेंगे और इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम तीन चीज़ें लेने वाले हैं। पहली तो है हमारी कंट्री कोड, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कंट्री कोड, जो कि हमें मिलेगा parsed phone number dot country calling code से। देन हमारा जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो है आईएसओ कोड, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आईएसओ कोड, जो कि अगेन हमें इससे ही मिलने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ parse phone number dot country, और ये कई केसेस में नल भी हो सकता है, तो यहाँ पे मैं और नल लिख दूंगा। एंड देन यहाँ पे हमारा जो लास्ट है वो है हमारा इंटरनेशनल नंबर, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ parse phone number dot format international, और ये एक मेथड है तो इसे हम यहाँ पे कॉल कर देंगे। अभी इसको मैं यहाँ पे कॉपी करूंगा और यहाँ पे आके मुझे सिंपली क्या करना है, ये जो तीनों चीज़ें हैं यहाँ पे मुझे नल रिटर्न कर देना है, बिकॉज अगर हमें यहाँ पे डेटा नहीं मिल रहा तो हम यहाँ पे इसे नल ट्रीट करके यहाँ पे इसे रिटर्न कर देंगे। और ये जो सेम चीज़ है वो मुझे एरर के केस में भी यहाँ पे रिटर्न करनी है, और अगर आपको यहाँ पे ये एरर दिख रही है तो यहाँ पे हम क्विक फिक्स में जाके इसे यहाँ पे डिसेबल कर देंगे। तो हमारी ये जो मेथड है उसका काम हमने यहाँ पे कर लिया है। अभी हम वापस से चलेंगे एपीआई कंट्रोलर के अंदर और अभी हमें यहाँ पे कुछ कोड करना है। तो यहाँ पे अभी वापस से हम ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं ये जो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग करूंगा वो करूंगा वैल्यू के ऊपर, और इसके अंदर से अभी हमें चाहिए फ़ोन नंबर। नाउ ये जो फ़ोन नंबर है उसका यूज़ करके हमने ये जो अभी मेथड क्रिएट किया हमारे क्विकर के अंदर, जो कि था हमारा पार्स फ़ोन नंबर, उसके अंदर पास करेंगे। तो यहाँ पे मैं फ़ोन नंबर को पास करूंगा और ये जो हमारा पार्स फ़ोन नंबर नाम का जो मेथड है वो हमें रिटर्न करेगा तीन चीज़ें। पहली तो है हमारी कंट्री कोड, दूसरा है हमारा इंटरनेशनल नंबर एंड तीसरा है हमारा आईएसओ कोड। अभी यहाँ पे ये जो फ़ोन नंबर है इसके आगे आपको प्लस भी लगाना होगा, तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग के अंदर प्लस लिखूंगा एंड इसे कॉन्केटिनेट कर दूंगा हमारे इस पर्टिकुलर फ़ोन नंबर के साथ। अभी इतना हो जाने के बाद हम यहाँ पे एक चेक लगाएंगे इफ नॉट कंट्री कोड और नॉट इंटरनेशनल नंबर और नॉट आईएसओ कोड, यानी कि इन तीनों चीज़ों में से अगर हमें कुछ भी नहीं मिलता है तो फिर हम यहाँ पे एक एरर थ्रो करेंगे। और वो एरर थ्रो क्या करेंगे हम, देखिए हमने यहाँ पे ये जो एच टी टी पी एरर है उसको कॉपी किया, लेकिन ये जो एरर है उसकी जगह हम यहाँ पे अपनी कस्टम एरर थ्रो करने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ न्यू एरर और यहाँ पे आप इंपोर्ट करेंगे रिस्पॉन्स मैसेज को। अभी ये जो रिस्पॉन्स मैसेज है इसके अंदर आप एक एरर ऐड करेंगे, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इनवैलिड फोन नंबर और यहाँ पे मैसेज लिखेंगे इनवैलिड फोन नंबर, और यहाँ पे अभी आपको इसे यूज करना है तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इनवैलिड फ़ोन नंबर, जिससे हमारा अगर कुछ भी इंफॉर्मेशन इन तीनों में से यहाँ पे नहीं मिलता है तो हमें यहाँ पे सिंपली फोर डबल टू की यहाँ पे एरर सेंड करनी है। तो इसे अभी हम रन करके देखते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे मैं इसे जैसे सेंड करूंगा तो यहाँ पे ये हमारा सक्सेसफुल आ रहा है, बिकॉज हमारा ये जो नंबर है वो बहुत ही परफेक्ट है। लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ सेवन सेवन लिखूँ तो आप देखिए यहाँ पे मुझे अगेन से एरर दे रहा है बिकॉज यहाँ पे ये फोर डिजिट मांग रहा है। तो यहाँ पे मैं कुछ अल्फाबेट्स लिख देता हूँ और यहाँ पे अभी एंटर करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे हमें ये दिखा रहा है इनवैलिड फोन नंबर बिकॉज इसके अंदर कुछ यहाँ पे एरर जनरेट हुई होगी। आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमें परफेक्टली यहाँ पे इनवैलिड होके मिल रहा है। और अगर आप चाहो तो यहाँ पे कुछ और डिजिट भी डाल सकते हैं, जैसे कि मैं वन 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 डाल देता हूँ और यहाँ पे अभी एंटर करते हैं तो अगेन ये हमें इनवैलिड दिखा रहा है बिकॉज एक वैलिड नंबर नहीं है। तो अभी मैं इसे अंडू कर देता हूँ और ये हमारा जो फ़ोन नंबर का जो वैलिडेशन का पार्ट था वो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। और अभी हमें क्या करना है, अभी हमें यहाँ पे गेट करना है हमारा टाइम जोन। तो टाइम जोन गेट करने के लिए आपको एक लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना होगा और वो जो लाइब्रेरी है उसे हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ N P M I country and time zones. तो ये एक लाइब्रेरी है जिसका यूज करके आप यहाँ पे कंट्री का जो टाइम जोन होता है उसे गेट कर सकते हो। तो हमारी ये जो लाइब्रेरी है वो सक्सेसफुली यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है और अभी हम क्या करेंगे, ये जो टाइम जोन है इसके अंदर हमें काम करना है, बट उसके लिए अगेन से हमें यहाँ पे एक मेथड क्रिएट करनी होगी। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे चलते हैं वापस से यूटिल के क्विकर डॉट टी एस के अंदर और अभी हम यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे एक मेथड क्रिएट करेंगे जिसका हम नाम रखेंगे कंट्री टाइम जोन और ये रिसीव करेंगे यहाँ पे आईएसओ कोड जो कि होगा स्ट्रिंग और इसके अंदर अभी हमें हमारा जो पैकेज है उसका यूज करना है। तो यहाँ पे इसके अंदर हमें एक मेथड मिलती है जो कि है get time zone for country. तो ये जो मेथड है वो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये कंट्रीज एंड टाइम जोन से यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगी और इसके अंदर हमें पास करना होता है हमारा आईएसओ कोड। तो ये जो आईएसओ कोड है वो हमने यहाँ पे गेट किया था हमारे इस पार्स फोन नंबर मेथड से, तो इसका ही हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आईएसओ कोड और अभी यहाँ पे इसे हम सिंपली रिटर्न करने वाले हैं। नाउ ये रिटर्न हो जाने के बाद यहाँ पे हमें इसे यूज करना होगा। तो यहाँ पे मैं अगेन लिखता हूँ quicker dot country time zone और इसके अंदर हमें पास करना है हमारा आईएसओ कोड, जिससे हमारा ये जो टाइम जोन है वो हमें यहाँ पे डिराइव हो जाएगा। अभी ये टाइम जोन हमें एरे के रूप में मिलता है या तो फिर नल मिलता है, तो हम यहाँ पे एक चेक लगाएंगे if not time zone और time zone dot length equal to equal to zero. अगर ये कंडीशन यहाँ पे ट्रू होती है तो फिर इस केस में हम यहाँ पे एक एरर वापस से थ्रो करने वाले हैं और ये सेम एरर होगी बिकॉज इसको भी हम डिराइव कर रहे हैं हमारे फ़ोन नंबर के थ्रू, तो यहाँ पे हम इनवैलिड फ़ोन नंबर वाली एरर डालने वाले हैं। अभी जो लोग ये सोच रहे हैं कि इस टाइम जोन का हमें क्या काम है, देखिए टाइम जोन हमें इसलिए रिक्वायर्ड है बिकॉज जब भी हम यहाँ पे कुछ एक्टिविटी करते हैं तो हमारे केस के अंदर हमारे डेटाबेस जो होता है उसके अंदर हम यहाँ पे यूजुअली यूटीसी के अंदर यहाँ पे टाइम स्टोर करते हैं। लेकिन अगर आपको यूजर की प्रीफरेंस के हिसाब से, जैसे कि यूजर अगर इंडिया में रहता है तो उसको उसका टाइम जोन दिखाना है कि उसने जब ये एक्टिविटी की थी तो उस वक्त कौन सा टाइम था, वो अगर आपको फॉर्मेट करके दिखाना है तो उसके लिए टाइम जोन बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और ये अगर आप स्टोर कर लेते हो तो आप किसी भी यूज़र अपने वर्ल्ड वाइड किसी भी जगह से उसने रजिस्टर किया हो या फिर कुछ भी एक्टिविटी की हो तो ये टाइम जोन की हेल्प से आप यहाँ पे इसे फॉर्मेट करके उसको उसकी प्रेफरेंस के हिसाब से, उसके लोकेशन के हिसाब से उसे दिखा सकते हो। तो इसके लिए टाइम जोन भी इम्पोर्टेंट है। और अगर मैं इसे आपको यहाँ पे लॉक करके दिखाऊँ तो आप यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे इसे टाइम जोन यहाँ पे लॉक करता हूँ एंड then वापस से हम इसे रन करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ N P M run dev and वापस से हम ये जो ए पी आई कॉल है उसे एक बार हिट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ तो आप देखिए ये हमारा सक्सेस आ गया है और अभी आपको यहाँ पे दिखेगा ये हमारा टाइम जोन जो कि एक एरे का ऑब्जेक्ट है और इसके अंदर आपको यहाँ पे नेम मिलेगा जो कि हमारा टाइम जोन है जिसे हम स्टोर करने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर हम चाहें तो इसको डिस्ट्रक्चर भी कर सकते हैं, लेकिन वो हम इस वाले स्टेप के अंदर करेंगे जिसके अंदर हम यहाँ पे यूजर को क्रिएट करेंगे या फिर रजिस्टर करेंगे। अभी देखिए हमारा जो नेक्स्ट काम है वो है हमारा check user existing using email address. तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, आप देखिए यहाँ पे एस आर सी फोल्डर के अंदर आप जाएंगे सर्विसेज के अंदर और ये जो फाइल है उसे पहले तो मैं डिलीट कर देता हूँ। तो ये फाइल मैंने यहाँ से डिलीट कर ली है और अभी डेटाबेस सर्विस के अंदर आके आपको यहाँ पे दो मेथड्स क्रिएट करनी है। पहली तो होगी फाइंड बाय ईमेल एड्रेस और दूसरी होगी हमारी क्रिएट यूजर की मेथड। बट उसके पहले आपने एक चीज़ ज़रूर सोची होगी कि हमने मॉडल तो क्रिएट ही नहीं किया तो उसके बिना किस तरह से ये मेथड काम करेंगी। तो अभी चलिए हमारा सबसे पहला जो काम होगा वो होगा मॉडल क्रिएशन एंड उसके बाद ही हम ये जो मेथड्स है उसे यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम सबसे पहले तो टाइप क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ टाइप्स के अंदर और यहाँ पे यूजर टाइप से हमारा उसके अंदर हम यहाँ पे अगेन एक टाइप क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट इंटरफेस और यहाँ पे आप लिखेंगे आई यूजर। अभी ये जो हमारा डेटाबेस मॉडल उसके अंदर जितना भी डेटा यहाँ पे आने वाला है उसको हम यहाँ पे टाइप करने वाला है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आएगा नेम जो कि होगा स्ट्रिंग टाइप का, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इसे स्ट्रिंग। देन यहाँ पे हम लिखेंगे ईमेल एड्रेस जो कि अगेन होगा स्ट्रिंग। उसके बाद हम यहाँ पे स्टोर करने वाले फोन नंबर जो कि एक ऑब्जेक्ट होने वाला है और इसको हम यहाँ पे लिखेंगे I S code जो कि अगेन होगा यहाँ पे स्ट्रिंग। नाउ सेकंड जो प्रॉपर्टी है वो है हमारी कंट्री कोड जो कि स्ट्रिंग होगी एंड यहाँ पे होगा हमारा इंटरनेशनल नंबर जो कि अगेन होगा स्ट्रिंग। फिर इसके बाहर आके यहाँ पे टाइम जोन होगा जो कि वापस से होने वाला है स्ट्रिंग और यहाँ पे होगा पासवर्ड जो कि इंक्रिप्टेड होगा बट वो होगा स्ट्रिंग। फिर हमें यहाँ पे रोल स्टोर करना है तो रोल होगा वो एक बेसिकली ई यूजर रोल करके हम यहाँ पे एक इनम क्रिएट करेंगे। तो ये जो इनम है वो आपको यहाँ पे क्रिएट करना है हमारे कांस्टेंट के अंदर। तो यहाँ पे अभी आप लिखेंगे user constant dot T S और अभी आप यहाँ पे एक इनम क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट इनम यूजर रोल और ये जो इनम है इसका जो पहला जो रोल होगा वो होगा एडमिन और इसकी जो वैल्यू होगी वो होगी एडमिन, और इसका जो दूसरा जो रोल है वो है यूजर और इसकी वैल्यू होगी यूजर। अभी इसको हमें इंपोर्ट करना होगा तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ई यूजर रोल और ये हमारा इंपोर्ट हो जाएगा। इसके बाद हमें यहाँ पे अकाउंट कंफर्मेशन ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे अकाउंट कंफर्मेशन और इसके अंदर हमारे पास चार प्रॉपर्टीज आने वाली थी, जिसमें से पहली थी हमारी स्टेटस जो कि होगी बुलियन, और इसके बाद हमारा होगा टोकन जो कि होगा हमारा स्ट्रिंग, फिर यहाँ पे आएगा कोड जो कि अगेन होगा हमारा स्ट्रिंग, और लास्ट में आएगा टाइम स्टैम्प जो कि होगा डेट टाइप का या फिर नल टाइप का। और अभी हम सिर्फ यहाँ पे टाइप क्रिएट कर रहे हैं, तो अगर आप सोच रहे हैं कि ये अकाउंट कंफर्मेशन के बारे में अभी मैं क्यों नहीं बता रहा, तो उसके ऊपर ऑलरेडी सेपरेट वीडियो है, लेकिन मैं आपको इसके अंदर भी बताऊंगा कि ये जब हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे तो वो चीज़ हम क्यों कर रहे हैं। तो इसके बाद हमें यहाँ पे क्रिएट करना है पासवर्ड रीसेट का ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे इसके अंदर अगेन हमारे पास होगा टोकन जो कि हो सकता है स्ट्रिंग या फिर हो सकता है नल। इसके बाद हमारे पास इसका एक्सपायरी होगा, तो यहाँ पे लिखते हैं एक्सपायरी जो कि अगेन हो सकता है नंबर या फिर हो सकता है नल। एंड यहाँ पे हमारे पास एक और चीज होगी जो कि है लास्ट रीसेट एट, यानी कि कब ये लास्ट टाइम यहाँ पे रीसेट हुआ था वो होगा डेट या फिर होगा नल। फिर लास्ट जो चीज है वो है हमारी लास्ट लॉगिन एट और ये होगी डेट या फिर नल। और इसके बाद होगा हमारा कंसेप्ट जो कि होगा बुलियन टाइप। तो ये हमने हमारा जो मॉडल है उसका पूरा यहाँ पे टाइप क्रिएट कर लिया है और अभी हमें यहाँ पे इसकी हेल्प से यहाँ पे मॉडल क्रिएट करना है। तो यहाँ पे अभी हम चलते हैं मॉडल फोल्डर के अंदर और यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करेंगे यूजर मॉडल डॉट टी एस और ये जो डॉट गिट कीप है इसे मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पे अभी आप एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, बेसिकली एक स्कीमा क्रिएट करेंगे जिसका हम नाम रखेंगे यूजर स्कीमा और इसके अंदर अभी आप यूज करेंगे मोंगोस की स्कीमा मेथड। तो यहाँ पे हम इसे लिखते हैं न्यू मोंगोस डॉट स्कीमा और यहाँ पे आप पैरेंथेसिस लगाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे एक जेनरिक के अंदर आपको हमने अभी जो टाइप क्रिएट किया आई यूजर उसको पास करना है। नाउ इसके अंदर आप ऑब्जेक्ट के अंदर जैसे ही कंट्रोल स्पेस दबाएंगे तो आपको सारे यहाँ पे सजेशंस मिल जाएंगे जिसका यूज करके आप यहाँ पे इजीली यहाँ पे स्कीमा क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा जो पहला जो डेटा है वो है नेम डेटा, तो इसके अंदर इसका जो टाइप होगा वो होगा स्ट्रिंग। फिर इसकी जो मिनिमम लेंथ है वो हम यहाँ पे रखने वाले हैं टू और इसकी जो मैक्स लेंथ है वो होगी हमारी सेवेंटी टू और इसे हम यहाँ पे रिक्वायर्ड करने वाले हैं बिकॉज हम चाहते हैं कि ये नेम यहाँ पे ऑलवेज आना चाहिए। इसके बाद हमारा है सेकंड है हमारा ईमेल एड्रेस जो कि अगेन होगा हमारा स्ट्रिंग टाइप का एंड ये होने वाला है यूनिक, तो यहाँ पे यूनिक ट्रू और ये भी होगा हमारा रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे अगेन होगा रिक्वायर्ड ट्रू। इसके बाद जो थर्ड चीज़ है वो है हमारा फ़ोन नंबर ऑब्जेक्ट। तो इसके अंदर अभी हमें एक चीज़ यहाँ पे डालनी होगी जो कि होगी underscore I D false, because MongoDB के अंदर अगर आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो तो उसके अंदर अंडरस्कोर आईडी बाय डिफॉल्ट बन जाती है, तो वो ना बने तो उसके लिए हम यहाँ पे अंडरस्कोर आईडी फॉल्स कर रहे हैं। देन यहाँ पे आपको लिखना है आईएसओ कोड और ये भी होगा हमारा स्ट्रिंग टाइप का, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टाइप स्ट्रिंग और ये भी होगा हमारा रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिक्वायर्ड ट्रू।
फिर हमारा यहाँ पे कंट्री कोड आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टाइप स्ट्रिंग और ये भी होगा रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिक्वायर्ड ट्रू। और यहाँ पे आएगा अभी इंटरनेशनल फोन नंबर, तो यहाँ पे वापस से टाइप होगा इसका स्ट्रिंग और ये भी होगा रिक्वायर्ड। अभी आपको यहाँ पे बाहर आके टाइम जोन के लिए भी ये चीज़ यहाँ पे डिफाइन करनी है, तो यहाँ पे अगेन ये होगा टाइप स्ट्रिंग और ये भी होगा रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे रिक्वायर्ड ट्रू आएगा। देन ये जो पासवर्ड है उसके लिए सेम चीज़ रिपीट होगी, तो यहाँ पे होगा ये टाइप स्ट्रिंग और रिक्वायर्ड ट्रू होगा। और इसके अंदर एक और चीज़ है जो कि है सिलेक्ट फॉल्स, तो इसे हमें यहाँ पे डाल लेना है, जिससे हमारा ये जब भी हम डेटा पैच करेंगे तो उसके अंदर बाय डिफॉल्ट यहाँ पे पासवर्ड हमें नहीं मिलेगा। फिर यहाँ पे हम रोल प्रॉपर्टी क्रिएट करेंगे, इसके अंदर अगेन ये होगा हमारा स्ट्रिंग। फिर इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू होगी वो हमारी इनम से हम लेने वाला है, तो यहाँ पे मैं ई यूजर रोल को इंपोर्ट करूंगा और इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू होगी वो यूजर, और इसका जो इनम होगा वो होगा ई यूजर रोल, और ये भी रिक्वायर्ड होगा, तो यहाँ पे वापस से करेंगे रिक्वायर्ड ट्रू। फिर यहाँ पे हमें अकाउंट कंफर्मेशन ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, यहाँ पे हम अंडरस्कोर आईडी फॉल्स करेंगे और इसके अंदर अभी हमें डालना है स्टेटस, तो यहाँ पे ये जो स्टेटस है उसका जो टाइप होगा वो होगा बुलियन और इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू होगी वो होगी फॉल्स और ये भी होगा रिक्वायर्ड ट्रू। फिर यहाँ पे हमें टोकन चाहिए और ये टोकन की जो टाइप होगी वो होगी स्ट्रिंग और ये भी होगा रिक्वायर्ड ट्रू। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए कोड जो कि वापस से होगा टाइप स्ट्रिंग और ये भी होगा रिक्वायर्ड ट्रू। फिर यहाँ पे हमें टाइम स्टैम्प चाहिए जो कि उसकी जो टाइप होने वाली है वो होगी डेट और इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू होगी वो होगी नल। अभी हमें यहाँ पे पासवर्ड रीसेट ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, तो यहाँ पे वापस से अंडरस्कोर आईडी फॉल्स और अभी इसके अंदर हमें चाहिए टोकन जो कि होगा हमारा टाइप स्ट्रिंग और इसकी डिफॉल्ट वैल्यू होने वाली है नल। देन सेकंड जो चीज़ है वो है हमारी एक्सपायरी, तो यहाँ पे हम एक्सपायरी को भी यहाँ पे टाइप नंबर देने वाला है और ये होगी हमारी डिफॉल्ट। और यहाँ पे लास्ट रीसेट एट जो कि वापस से होगा हमारा डेट टाइप का और इसकी जो वैल्यू होगी वो डिफॉल्ट वैल्यू होगी नल। अभी लास्ट में यहाँ पे हमें दो प्रॉपर्टीज और ऐड करनी है, जिसमें से पहली है लास्ट लॉगिन एट जिसका टाइप होगा डेट और इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू होने वाली है वो वापस से होगी नल और इसका जो कंसेंट है उसके अंदर हमें बुलियन चाहिए, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा टाइप बुलियन और ये होगी रिक्वायर्ड ट्रू। अभी हमारे पास दो और प्रॉपर्टीज थी क्रिएटेड एट और अपडेटेड एट, तो उसके लिए हमारा जो मोंगूस का जो यूजर स्कीमा होता है उसका सेकंड पैरामीटर के अंदर आप यहाँ पे टाइम स्टैम्प्स को ट्रू कर सकते हो, जिससे ये जो क्रिएटेड एट और अपडेटेड एट नाम की जो प्रॉपर्टीज होती है वो यहाँ पे आ जाएगी। अभी ये जो यूजर स्कीमा हमने क्रिएट किया उसकी अच्छा हमें यहाँ पे एक मॉडल क्रिएट करना होगा, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट डिफॉल्ट mongoose dot model और इसके अंदर आपको यहाँ पे लिखना है यूजर, जिससे हमारा कलेक्शन क्रिएट होगा यूजर नाम का, और इसके अंदर आप यहाँ पे पास करेंगे यूजर स्कीमा। नाउ ये जो मॉडल है उसको आप यहाँ पे जेनरिक के अंदर टाइप पास करेंगे आई यूजर और अभी आप यहाँ पे सिंपली इसे सेव कर देंगे। तो ये जो हमारा मॉडल है हमारा यूजर स्कीमा के ऊपर हमने डेवलप किया वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और ये जो मैक्स लेंथ का जो हमें एरर दिखा रहा है हमारा ये स्पेलिंग का, उसे हम यहाँ पे वर्कस्पेस सेटिंग में डाल देते हैं। तो अभी ये जो हमारा मॉडल है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, वापस से चलेंगे हमारे इस डेटाबेस सर्विस के अंदर और अभी हम यहाँ पे जो हमारी मेथड थी फाइंड बाय ईमेल एड्रेस वो यहाँ पे हम क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ find user by email address and ये जो फंक्शन है उसके अंदर हम ईमेल एड्रेस को रिसीव करेंगे और ये होगा स्ट्रिंग टाइप का। तो यहाँ पे हम लिखते हैं स्ट्रिंग और इसके अंदर अभी हमें रिटर्न करना है return user model dot find one और इसके अंदर आप एक ऑब्जेक्ट पास करेंगे और इसमें लिखेंगे ईमेल एड्रेस। नाउ इसे सिंपली आपको सेव कर देना है और अभी हम चलते हैं यहाँ पे कंट्रोलर के अंदर, एपीआई कंट्रोलर के अंदर और अभी हम यहाँ पे यूजर की एग्जिस्टेंस देखने वाले हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं कॉन्स्ट यूजर इक्वल टू और ये एक एसिंक्रोनस मेथड है तो यहाँ पे हम लिखेंगे अवेट और यहाँ पे आप इंपोर्ट करेंगे डेटाबेस सर्विस को और उसके अंदर हमारे पास एक मेथड है फाइंड बाय ईमेल एड्रेस, तो इसको कॉल करेंगे एंड then यहाँ पे जो ईमेल एड्रेस है जो कि हमें इस वैल्यू के अंदर से मिलेगा उसका हम यूज करेंगे। तो यहाँ पे ये जो ईमेल एड्रेस है उसे डिस्ट्रक्चर करने के बाद इसे पास कर देंगे यहाँ पे। और अभी हम यहाँ पे एक चेक लगाएंगे कॉन्स्ट इफ यूजर, यानी कि यूजर अगर है पहले से ही तो फिर हम यहाँ पे एक एरर भेजेंगे और ये जो एरर होगी उसका मैसेज यहाँ पे डिफरेंट होने वाला है। तो यहाँ पे हम वापस से चलते हैं रिस्पॉन्स मैसेज के अंदर और अभी हम यहाँ पे लिखेंगे ऑलरेडी एग्जिस्ट और ये होने वाली एक मेथड। तो यहाँ पे हम लिखेंगे वापस से एंटिटी और यहाँ पे लिखेंगे आइडेंटिफायर जो कि होगा एक स्ट्रिंग और इसके अंदर अभी हम रिटर्न करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ रिटर्न और यहाँ पे ये जो टेम्पलेट स्ट्रिंग है उसके अंदर पहला हम लिखेंगे entity is already exist with और ये जो आइडेंटिफायर है उसे सिंपली पास कर देंगे। अभी यहाँ पे जो इनवैलिड फोन नंबर है उससे यहाँ से हटा के हम यहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट यहाँ पे पास करेंगे और इसके अंदर हमें एंटिटी पास करनी है तो यहाँ पे हम लिखेंगे यूजर और ये जो आइडेंटिफायर है उसमें हम पास करेंगे ईमेल एड्रेस। तो ये जो मैसेज हमें रिटर्न होगा जब भी अगर कोई यूजर ऑलरेडी एग्जिस्ट करेगा वो होगा user is already exist with email address, जो भी उसने ईमेल एड्रेस डाला हो। अभी यहाँ पे हमें ये अवेट की एरर दिखा रहा है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो रजिस्टर है उसके आगे सिंपली एसिंक यहाँ पे डाल देंगे जिससे ये एरर जो है वो यहाँ से चली जाएगी। नाउ हमारा ये जो पासवर्ड है जो कि हम यहाँ पे इस वैल्यू के अंदर गेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे अगर मैं इस पासवर्ड को यहाँ पे बाहर निकालूं तो ये जो पासवर्ड है वो प्लेन टेक्स्ट में आ रहा है, लेकिन इसको हमें इंक्रिप्ट करना होगा। तो उसके लिए अभी हम क्या करेंगे, हम वापस से चलते हैं हमारे यूटिल के क्विकर डॉट टी एस के अंदर और यहाँ पे अभी हम एक मेथड क्रिएट करेंगे जो कि है हैश पासवर्ड। नाउ ये जो हैश पासवर्ड मेथड है वो पासवर्ड को रिसीव करेगी जो कि स्ट्रिंग होगा। और इसके अंदर अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम bcrypt का यूज करेंगे। तो यहाँ पे ये जो bcrypt पैकेज है उसको हम यहाँ पे इंपोर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं करता हूँ इंपोर्ट bcrypt फ्रॉम, और इसे हमने पहले इंस्टॉल कर दिया था हमारे Project Setup वाले वीडियो के अंदर। तो अभी हम इसके ऊपर एक मेथड मिलती है जो कि है हैश। तो इसके अंदर आपको यहाँ पे पासवर्ड को पास करना है और यहाँ पे आपको सॉल्ट राउंड पास करना है जो कि हम पास करेंगे टेन, और यहाँ पे अभी आप करेंगे इसे रिटर्न। नाउ ये जो सॉल्ट राउंड है वो बेसिकली आपका जो पासवर्ड होगा, यानी कि अगर पासवर्ड जो है एक बार हैश होता है तो उसको टोटल हैश पासवर्ड को भी वो बार बार हैश करता रहेगा और ये चीज ये दस बार करेगा। तो अभी ये जो हमारा हैश पासवर्ड है वो यहाँ पे हमने मेथड क्रिएट कर लिया है और अभी हम यहाँ पे इसका यूज करेंगे। तो ये जो इंक्रिप्टिंग पासवर्ड है उसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ कॉन्स्ट इंक्रिप्टेड पासवर्ड, और इसके अंदर हमारा ये जो क्विकर है का यूज करने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्विकर डॉट, यहाँ पे हमने जो मेथड बनाई हैश पासवर्ड, उसके अंदर हमारा ये जो पासवर्ड है उसे पास कर देंगे। अभी थोड़ी देर के लिए ये जो हमारा हैश पासवर्ड है उसे हम यहाँ पे लॉक करवाएंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ console dot log encrypted password, और फिर अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एपीआई कॉल है उसे वापस से एक बार परफॉर्म करके देखने वाला है। तो यहाँ पे मैं इसे किल करता हूँ और वापस से इसे रन करते हैं और अभी पोस्टमैन के अंदर चल के यहाँ पे सेंड करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे आपको एक प्रॉमिस मिलेगा जो कि यहाँ पे दिखा रहा है मैं अवेट, और उसके पीछे का क्या रीजन है, because ये जो हमारी मेथड है हैश पासवर्ड की वो भी एक एसिंक्रोनस मेथड है, तो यहाँ पे हमें अवेट लगाना होगा। और अभी अगर हम वापस से यहाँ पे ट्राई करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे मैं सेंड करता हूँ तो यहाँ पे मिल रहा है एक इंक्रिप्टेड पासवर्ड और इसको हम यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। अभी हमें यहाँ पे ये जो अकाउंट कंफर्मेशन का ऑब्जेक्ट डेटा है उसे भी यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो इसके अंदर हमें मेन दो चीजें चाहिए, पहली तो हमारा टोकन और दूसरा है हमारा कोड। तो आपको यहाँ पे पता होगा कि अकाउंट कंफर्मेशन का हमारा जो एपीआई है उसका हम यहाँ पे ईमेल सेंड करने वाले हैं। तो उसके लिए एक तो हमें यहाँ पे टोकन जनरेट करके ईमेल में सेंड करना होगा एक यूआरएल बना के, और दूसरा जो होगा वो होगा हमारा ये कोड जो कि एक रैंडम कोड होने वाला है। नाउ ये जो registration है उसी वक्त पे हम यहाँ पे कंफर्मेशन का यूआरएल सेंड करते हैं जो कि बेसिकली एक फ्रंट एंड का यूआरएल होता है, और वो जो फ्रंट एंड होता है वो एक बैक एंड की एपीआई को कॉल करता है जो कि हम इस नेक्स्ट वीडियो के अंदर बनाने वाले हैं। बट इसका जो पूरा यूआरएल सेंडिंग का जो पार्ट है वो हमें इसी एपीआई के अंदर करना होगा, तो इसीलिए हम ये जो टोकन वगैरह है वो अभी इसी एपीआई कॉल के दौरान कर रहे हैं। तो उसके लिए अभी हमें ये दो चीजें चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, वापस से अभी हमें क्या करना है, हमारा जो क्विकर है उसके अंदर चलना है एंड then यहाँ पे हम एक पैकेज को इंस्टॉल करेंगे जो कि है N P M I U U I D, जो कि हमें एक यूनिक आइडेंटिफायर जनरेट करके देता है। तो इसे हम इंस्टॉल करते हैं और इसके जो टाइप्स है वो भी हमें चाहिए होंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे at the rate types slash U U I D और इसको हम as a dev dependency install करेंगे। नाउ आपको यहाँ पे एक मेथड क्रिएट करनी है जो कि हमारी होगी क्विकर डॉट टी एस के अंदर और इसका हम नाम रखेंगे जनरेट रैंडम आईडी और ये जो हमारी वी फोर है जो कि हमें यू यू I D से मिलती है उसका यूज करके हम यहाँ पे रैंडम U U I D generate करेंगे और ये एक फंक्शन होने वाला है, तो आपको यहाँ पे इसे रिटर्न करना होगा। देन यहाँ पे एक और मेथड हमें चाहिए जो कि होगी हमारी जनरेट ओटीपी और ये हमें कोड जनरेट करने में हेल्प करेगा हमारे कंफर्मेशन यूआरएल के लिए। तो इसके अंदर हम एक लेंथ रिसीव करेंगे जो कि एक रैंडम लेंथ होने वाली है, जो कि अगर आप चाहेंगे कि आपको सिक्स डिजिट का ओटीपी चाहिए तो ये आपको सिक्स डिजिट का ओटीपी बना के दे देगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कॉन्स्ट मीन और इसके अंदर आप मैथ के पावर फंक्शन का यूज करेंगे और आपको यहाँ पे लिखना है टेन एंड यहाँ पे आप लिखेंगे लेंथ माइनस वन। देन आपको यहाँ पे एक मैक्स भी निकालना है तो यहाँ पे आप लिखेंगे मैथ डॉट पाव एंड अगेन आप यहाँ पे लिखेंगे टेन, फिर आप यहाँ पे लिखेंगे लेंथ और फिर आप इसके अंदर से वन को माइनस कर देंगे। अभी आपको यहाँ पे एक फंक्शन को इंपोर्ट करना है जो कि हमारा रैंडम इंट फंक्शन, जो कि आपको यहाँ पे क्रिप्टो नाम का जो हमारा node js का इनबिल्ट मॉड्यूल होता है उसके अंदर से मिल जाएगा। और इसके अंदर अभी आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे पहले तो मिनिमम पास करना है, देन आपको मैक्सिमम पास करना है, जिससे आपको एक रैंडम इंटीजर बना के देगा और इसको लास्ट में आपको टू स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देना है। अभी ये जो दोनों मेथड है वो हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिए है, तो अभी हम इसका यूज करके यहाँ पे टोकन और कोड को जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी मैं क्या करूँगा, ये जो टोकन है यहाँ पे हम लिखते हैं quicker dot generate random ID और इसको सिंपली कॉल कर देंगे और ये जो कोड है उसको भी कुछ इसी तरह से करेंगे क्विकर डॉट जनरेट ओटीपी और इसके अंदर आप डिजिट पास करेंगे जो कि होगा सिक्स। अभी हमने यहाँ पे टोकन और कोड को जनरेट कर दिया है और इसकी हेल्प से हमारा ये जो सारा जो पूरा जो रजिस्ट्रेशन का जो प्री प्रोसेसिंग था वो हमने कंप्लीट कर दिया है। अभी हमारा नेक्स्ट काम है कि हम ये जो यूजर का जो सारा डेटा कलेक्ट करके उसे वैलिडेट करके पार्स करके जो हमने वेरिएबल के अंदर स्टोर किया है उसे हमें डेटाबेस के अंदर भी स्टोर करना है। तो उसके लिए अभी हम क्या करेंगे, वापस से चलेंगे डेटाबेस सर्विस के अंदर और यहाँ पे एक मेथड क्रिएट करेंगे जो कि हमारी रजिस्टर यूजर मेथड। नाउ इसके अंदर हम पेलोड रिसीव करेंगे और ये पेलोड होगा हमारा आई यूजर टाइप का। तो ये जो आई यूजर है उसको हम क्या करेंगे, वापस से यहाँ पे लिखेंगे return user model dot create और इसके अंदर ये जो पेलोड है उसे यहाँ पे पास कर देंगे। अभी इस मेथड का यूज करके हम यहाँ पे लिखेंगे कॉन्स्ट न्यू यूजर और इसको हम यहाँ पे अवेट करेंगे from the database service dot register user. But इसके अंदर हमें पेलोड चाहिए। अभी ये पेलोड क्या है कि जो हम यहाँ पे डेटा स्टोर करना चाहते हैं उसका हमें एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा और ये जो ऑब्जेक्ट है वो बनेगा हमारे ये जो ऊपर हमने सारी प्री प्रोसेसिंग की उसकी हेल्प से। तो ये जो पेलोड है वो अगेन से होगा आई यूजर टाइप का और इसके अंदर अभी हम वन बाय वन सारी चीजें डालने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे नेम चाहिए, तो नेम जो है हमारा वो हमें अगेन रिसीव हो जाएगा हमारे इस वैल्यू से। तो यहाँ पे इसके अंदर जितनी भी चीजें है वो सारी मैं डिस्ट्रक्चर कर देता हूँ। तो इसके अंदर अभी एक और बचा है कंसेंट एंड एक है ईमेल एड्रेस। तो ये ईमेल एड्रेस तो ऑलरेडी है तो इसे यहाँ से हटा देते हैं।
और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये नेम आ जाने के बाद आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो आपका है ईमेल एड्रेस, तो वो भी हमने यहाँ पे पास कर दिया। देन आपको यहाँ पे पास करना है फोन नंबर, और ये जो फोन नंबर है इसके अंदर आपको चाहिए पहले तो कंट्री कोड, तो वो हमें यहाँ से मिल जाएगा। देन आपको चाहिए आईएसओ कोड, तो वो भी हमारे पास है। देन है हमारे पास इंटरनेशनल नंबर, तो वो भी हमारा यहाँ पे मिल गया हमें। नाउ इसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट कंफर्मेशन की डिटेल डालनी है, तो यहाँ पे आप यहाँ पे स्टेटस देंगे वो होगा बाय डिफॉल्ट फॉल्स। देन यहाँ पे जो टोकन है वो भी हमारे पास है जो कि अभी हमने यहाँ पे क्रिएट किया। उसके बाद हमें कोड चाहिए, वो भी हमारे पास है। एंड देन ये जो टाइम स्टैम्प है वो हम यहाँ पे नल रखेंगे, बिकॉज ये टाइम स्टैम्प तभी अपडेट होगा जब हम यहाँ पे एक्चुअली में अकाउंट को कंफर्म करेंगे यूजिंग अकाउंट Confirmation API. फिर यहाँ पे हम पासवर्ड रीसेट का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, तो यहाँ पे हम लिखते हैं पासवर्ड रीसेट, और इसके अंदर अभी हमें चाहिए टोकन जो कि होगा नल। देन इसके बाद यहाँ पे एक्सपायरी जो कि अगेन होगी नल, एंड यहाँ पे लास्ट रीसेट एट है जो कि होगा नल। और ये सारी वैल्यूज नल इसलिए है बिकॉज ये तभी अपडेट होगी जब हम यहाँ पे एक्चुअली में पासवर्ड रीसेट की रिक्वेस्ट डालेंगे। फिर यहाँ पे हमारे पास होगा लास्ट लॉगिन एट जो कि होने वाला है नल। इसके बाद हमारे यहाँ पे आएगा रोल जो कि होगा यूजर रोल डॉट यूजर, और हमारे पास टाइम जोन है वो भी हम यहाँ पे पास करेंगे, और यहाँ पे कंसेंट है वो भी हमारे पास है। और ये जो टाइम जोन है वो एक्चुअली हमें टाइम जोन के अंदर एरे है उसका जीरोथ एलिमेंट लेना है और उसके अंदर से हमें चाहिए नेम प्रॉपर्टी। नाउ ये जो कंसेंट है इससे पहले एक और चीज बची है शायद, और वो है पासवर्ड। तो यहाँ पे हम ये जो पासवर्ड है उसके अंदर पास करेंगे हमारा इंक्रिप्टेड पासवर्ड और यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। तो हमारा ये जो ऑब्जेक्ट है वो पूरा यहाँ पे खत्म हो चुका है और ये जो लॉग है उसे भी हम यहाँ से हटा सकते हैं। नाउ ये जो पेलोड है वो भी इसके अंदर हमने पास कर दिया है। और अभी हम क्या करेंगे, ये जो सक्सेस है इसके अंदर हमें यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और अभी हम यहाँ पे अंडरस्कोर आईडी को पास करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ new user dot underscore ID, जिससे हमारा ये जो यूजर क्रिएट होगा उसकी यहाँ पे आईडी हमें रिटर्न हो जाएगी हमारे रिस्पॉन्स के अंदर। तो हमारा ये जो सारा काम है वो यहाँ पे खत्म हो चुका है। और अभी हम क्या करने वाले हैं, इसे टेस्ट करके देखते हैं। अभी हमारा सिर्फ ईमेल सेंडिंग का काम बाकी है, बाकी सारा ये यूजर क्रिएशन का जो काम है वो यहाँ पे खत्म हो चुका है। तो अभी मैं इसे रन करके देखता हूँ और साथ में यहाँ पे डेटाबेस को भी ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास यूजर्स कलेक्शन आ चुका है और इसके अंदर अभी कुछ भी डेटा नहीं है। तो यहाँ पे मैं एपीआई को हिट करता हूँ, तो ये जो रजिस्टर एपीआई है इसको अभी हम हिट करने वाला है। तो यहाँ पे मैं इसे सेंड करता हूँ और अभी आप देखिए यहाँ पे हमें अंडरस्कोर आईडी रिटर्न होके मिल रही है। और अभी अगर हम डेटाबेस के अंदर यहाँ पे फाइंड पे वापस से रिफ्रेश करके देखेंगे तो आप देखिए यहाँ पे सारा डेटा आ गया है, coder BB नाम आ गया है, ईमेल एड्रेस आ गया है। अगर हम फोन नंबर के अंदर जाके देखेंगे तो आप देखिए आईएसओ कोड जो कि इंडिया है एंड कंट्री कोड जो कि नाइन वन हमारा इस पर्टिकुलर मोबाइल नंबर से एक्सट्रैक्ट होकर मिला है। एंड देन हमारे पास टाइम जोन है जो कि हमारा एशिया कोलकाता है जो कि हमने यहाँ पे डिराइव किया था, और ये पासवर्ड हमारा इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में यहाँ पे आ चुका है। फिर ये यूजर रोल है वो भी डिफाइन हो चुका है, अकाउंट कंफर्मेशन के अंदर हमारा टोकन भी आ चुका है, देन ये फॉल्स भी आ चुका है, कोड भी है, सब कुछ रेडी है और सारी जो डिटेल है created at and updated at के साथ वो सारी चीजें भी यहाँ पे आ चुकी है। तो हमारा ये जो registration की एपीआई वो सक्सेसफुली काम कर रही है। अभी हम क्या ट्राई करेंगे, वापस से ये जो बीबी कोडर गाय नाम का जो ईमेल एड्रेस है उससे यहाँ पे रजिस्टर करने का ट्राई करता है। तो यहाँ पे मैं जैसे ही सेंड करूंगा तो आप देखिए यहाँ पे हमें एरर भी मिल रही है, user is already exist with BB coder guy at the rate Gmail dot com. यानी कि अभी हम सेम ईमेल एड्रेस से यहाँ पे अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते हैं, हमें कंपलसरी यहाँ पे नया अकाउंट चाहिए तभी ये यहाँ पे अकाउंट क्रिएट होगा। अगर हम यहाँ पे बीबी कोडर गाय वन से ट्राई करेंगे और यहाँ पे सेंड करेंगे तो ये अकाउंट सक्सेसफुली बन जाएगा। लेकिन अभी मैं इस एंट्री को यहाँ से डिलीट करूंगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि यहाँ पे रॉन्ग ईमेल एड्रेस पे ईमेल चला जाए। तो अभी हमारा जो नेक्स्ट काम बचा है वो है सिर्फ यहाँ पे ईमेल सेंड करना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो हम यहाँ पे ईमेल का जो डेटा है उसको क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ कॉन्स्ट कंफर्मेशन यूआरएल, और ये जो यूआरएल होगा उसको हम टेम्पलेट स्ट्रिंग के अंदर बनाने वाला है। तो यहाँ पे हमें एक फ्रंट एंड यूआरएल चाहिए होगा जिसकी हेल्प से ये जो फ्रंट एंड होगा वो जैसे ही बंदा क्लिक करेगा तो वो उस पर्टिकुलर पेज पे चला जाएगा। लेकिन वो फंक्शनैलिटी हम यहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं कर रहे, इसलिए मैं क्या करूंगा यहाँ पे बैकएंड का यूआरएल यूज करूंगा। यहाँ पे जो डॉट ई डॉट डेवलपमेंट है उसके अंदर हम यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट करेंगे उसके लिए। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फ्रंट एंड, और अभी हमें यहाँ पे चाहिए फ्रंट एंड यूआरएल, और इसको मैं यहाँ पे ये जो हमारा लोकल होस्ट है वही डालने वाला हूँ। और एक और चीज हमें यहाँ पे चाहिए जो कि हमारी ईमेल सर्विस की एपीआई। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ईमेल सर्विस एपीआई की, और ये होगी अगेन से स्ट्रिंग, और ये कौन सी एपीआई हम यूज करेंगे वो मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। अभी इतना ऐड करने के बाद इसे हम डॉट एन डॉट एग्जाम्पल में भी डाल देंगे, तो यहाँ पे मैं इसे भी डाल देता हूँ। एंड then यहाँ पे अभी हमें चलना है हमारे एस आर सी फोल्डर के अंदर कॉन्फ़िग के अंदर, और यहाँ पे इसे भी हमारे एनवायरनमेंट वेरिएबल को यहाँ पे ऐड करना होगा। तो यहाँ पे मैं इसे कमेंट कर देता हूँ, और ये जो हमारा यूआरएल आएगा वो होगा हमारा प्रोसेस, और यहाँ पे मैं इसे एडिट करके यहाँ पे लिखता हूँ process dot E N V dot front end underscore U R L. And same way में ये जो ईमेल सर्विस का हमारा एपीआई की है उसको भी हमें गेट करना होगा हमारी ई एन वी फाइल से। तो यहाँ पे हम लिखते हैं ईमेल सर्विस एपीआई की, और इसे यहाँ पे कॉलन करना होगा, इसे हम यहाँ पे सेव कर देते हैं। अभी इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, यहाँ पे ये जो हमारा टेम्पलेट स्ट्रिंग है जो कि हम कंफर्मेशन यूआरएल क्रिएट कर रहे हैं, यहाँ पे आप लिखेंगे कॉन्फ़िग जो कि हमें यहाँ पे इंपोर्ट करना है, और यहाँ पे आप लिखेंगे फ्रंट एंड यूआरएल। देन यहाँ पे आप लिखेंगे कंफर्मेशन जो कि हमारा ये जो एपीआई है कंफर्मेशन का उसका यूआरएल है, लेकिन ये अलग हो सकता है आपके फ्रंट एंड के अंदर, लेकिन अभी के लिए हम इसे बैक एंड पे टेस्ट कर रहे हैं। देन यहाँ पे आपको टोकन चाहिए, तो आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारे पास टोकन है, तो ये जो टोकन है वो हमारे पास ऑलरेडी है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टोकन। एंड देन आपको यहाँ पे क्वेरी पैरामीटर बनाना है जो कि इसका नाम है कोड, और ये जो कोड है वो भी हमारे पास पहले से ही है। अभी यहाँ पे एक और वेरिएबल बनाएंगे जिसका नाम रखेंगे टू, यानी कि किसको सेंड करना है, और ये एक एरे होगा और इसके अंदर आप पास करेंगे ईमेल एड्रेस। देन यहाँ पे आपको सब्जेक्ट राइट करना है कि ये जो ईमेल है वो किसके रिगार्डिंग है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे कंफर्म यूजर अकाउंट या फिर आप यहाँ पे लिख सकते हैं confirm your account and then आपको यहाँ पे मैसेज देना है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कॉन्स्ट टेक्स्ट इक्वल टू यहाँ पे आप लिखेंगे हे, देन यहाँ पे आप अपना नाम देंगे तो यहाँ पे हम लिखेंगे नेम एंड यहाँ पे जो मैसेज होगा वो होगा please confirm your account by clicking on the link given below. Then यहाँ पे हम डबल स्लैश एन करेंगे एंड देन यहाँ पे अभी हम पास करेंगे कंफर्मेशन यूआरएल। अभी इतना हो जाने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे एक ईमेल सर्विस को क्रिएट करना है। तो अभी हम यहाँ पे चलते हैं सर्विसेज के अंदर और यहाँ पे आप क्रिएट करेंगे एक ईमेल सर्विस। तो यहाँ पे आप लिखेंगे email service dot T S. Now email service के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरे पास एक प्रोवाइडर है जो कि resend डॉट कॉम और इसकी हेल्प से हम यहाँ पे ईमेल सेंड करने वाले हैं। यहाँ पे मैंने पहले ऑलरेडी कुछ ईमेल सेंड किए थे टेस्टिंग के लिए। तो ये जो resend डॉट कॉम है इसके ऊपर आप फ्री में डेली के हंड्रेड ईमेल सेंड कर सकते हो फॉर द डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। तो इसके ऊपर मैंने अकाउंट क्रिएट किया है एंड देन आपको यहाँ पे जो एपीआई कीज है उसके अंदर जाके एक सिंपली एपीआई की क्रिएट करनी होती है। नाउ ये जो एपीआई की है वो पहले से ही मेरे पास है तो इसे मैं यहाँ पे पेस्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे अभी हम चलते हैं dot E N V dot development के अंदर और ये जो ईमेल सर्विस एपीआई की है इसके अंदर इसे पेस्ट कर देंगे और ये जो एपीआई की है वो थोड़ी देर में डिलीट हो जाएगी, तो अगर आप इसे यूज भी करेंगे तो ये काम नहीं करेगी। तो यहाँ पे मैंने इसे पेस्ट कर दिया है और अभी इसके अंदर हमें ये जो हमारा resend का जो डॉक्यूमेंटेशन है, अगर हम यहाँ पे डॉक्स के ऊपर जाएंगे तो इन्होंने यहाँ पे एक प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन बनाया हुआ है node js क्विक स्टार्ट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो ये बोल रहा है कि आप ये जो npm install resend command है इसका यूज करके आप पहले तो पैकेज इंस्टॉल कीजिए। तो यहाँ पे मैं करता हूँ npm i resend, जिससे हमारा ये जो पैकेज है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा और हम ये जो resend नाम का जो प्लेटफॉर्म है उसकी एपीआई को यूज कर सकते हैं। तो अभी हमें क्या करना है, ये हमारा इंस्टॉल हो जाने के बाद हमें इसे इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पे मैं करता हूँ इंपोर्ट resend एंड देन आपको यहाँ पे एक इसका इंस्टेंस क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ const resend equal to new resend and then यहाँ पे आपको एपीआई की पास करनी है जो कि हमारे पास है ईमेल सर्विस एपीआई की। अभी यहाँ से हम एक मॉड्यूल एक्सपोर्ट करेंगे तो यहाँ पे लिखता हूँ एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और इसके ऊपर एक मेथड होगी जो कि होगी सेंड ईमेल और इसके अंदर हम कुछ चीज रिसीव करने वाले हैं, जिसमें से पहला तो होगा टू जो कि एक स्ट्रिंग का एरे होने वाला है। फिर यहाँ पे हमें चाहिए होगा सब्जेक्ट जो कि होगा स्ट्रिंग एंड लास्ट में होगा हमारे पास टेक्स्ट जो कि वापस से होगा स्ट्रिंग। अभी इसके ऊपर हम ट्राई कैच लगाएंगे तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ट्राई कैच और इसके अंदर अगर हमें एरर मिलती है तो उससे हम यहाँ पे थ्रो करने वाले हैं यूजिंग थ्रो एरर। नाउ यहाँ पे आप लिखेंगे अवेट, तो आपको यहाँ पे एसिंक भी यहाँ पे लगाना होगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे एसिंक एंड देन ये जो resend है उसके ऊपर हमें ईमेल्स करके एक ऑब्जेक्ट मिलता है और उसके अंदर हमें मिलती है मेथड जो कि है सेंड मेथड। नाउ इसके अंदर आपको एक पेलोड पास करना होता है, तो यहाँ पे हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे पहला तो फ्रॉम, यानी कि किसकी तरफ से आपको ये ईमेल सेंड करना है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ coder BB और आपको यहाँ पे ईमेल एड्रेस देना है तो हम वहाँ पे देंगे onboarding at the rate resend dot dev, जो कि इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। आप यहाँ से इसे कॉपी कर सकते हो इस डॉक्यूमेंटेशन से। फिर हमें यहाँ पे टू पास करना है, उसके बाद हमें यहाँ पे सब्जेक्ट पास करना है एंड then यहाँ पे टेक्स्ट पास करना है। अभी हमारा ये जो ईमेल सेंडिंग का जो हमारा सर्विस था उसे हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है और इसे हमें सिंपली यहाँ पे यूज करना होगा। तो यहाँ पे मैं अभी इंपोर्ट करता हूँ हमारा ईमेल सर्विस को एंड then उसके ऊपर हमारा मेथड है सेंड ईमेल। इसके अंदर हमें पहले पास करना होगा टू, देन हम पास करेंगे सब्जेक्ट, उसके बाद हम यहाँ पे पास करेंगे टेक्स्ट। अभी ये हमारी एसिंक्रोनस मेथड है तो इसके अंदर हमें एरर भी आ सकती है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे डॉट कैच और इसके अंदर हम यहाँ पे एरर को रिसीव करेंगे। नाउ ये जो एरर है इसे हम यहाँ पे लॉग भी करवाने वाले हैं, तो यहाँ पे मैं लॉगर को भी इंपोर्ट करता हूँ और ये जो लॉगर होगा उसके अंदर हम यहाँ पे एरर को कॉल करेंगे एंड इसके अंदर अभी हम मैसेज लिखेंगे ईमेल अंडरस्कोर सर्विस और यहाँ पे कुछ मेटा इन्फॉर्मेशन पास करेंगे, तो यहाँ पे लिखता हूँ मेटा और यहाँ पे लिखेंगे ई आर आर। नाउ इसे हम सेव कर देते हैं और ये जो हमें यहाँ पे वार्निंग दिखा रहा है उससे भी हम यहाँ पे डिसेबल कर देते हैं और ये जो मैसेज है वो सर्वर की जगह हम यहाँ पे लिखेंगे अंडरस्कोर सर्विस, जिससे अगर हमारा यहाँ पे कोई एरर आएगा तो वो भी यहाँ पे लॉग हो जाएगा हमारे इस लॉगर के थ्रू। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, हमारा ये जो डेटाबेस है उसके अंदर से ये सारी एंट्री यहाँ से डिलीट कर देते हैं और अभी हम चलते हैं यहाँ पे हमारे ईमेल अकाउंट के अंदर। तो ये जो ईमेल है उसके अंदर हम कुछ ईमेल को रिसीव करेंगे, जो कि हम जैसे ही हमारा यूजर रजिस्टर करेंगे तो इसके अंदर ही ये ईमेल आने वाला है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलते हैं हम पोस्टमैन के अंदर और यहाँ से वापस से हम रजिस्टर करेंगे और यही वाला जो ईमेल एड्रेस है उसके ऊपर हम यहाँ पे ईमेल रिसीव करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैं यहाँ पे सेंड करूंगा तो यहाँ पे एरर आ चुकी है और इसके पीछे का क्या रीजन है कि हमारा ये जो टर्मिनल है उसके अंदर हमारा ये एप्लीकेशन रन ही नहीं कर रहा। तो यहाँ पे हम करते हैं N P M run dev. Now इतना हो जाने के बाद हम वापस से यहाँ पे सेंड करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। अभी अगर हम इसके अंदर एंट्री चेक करेंगे तो यहाँ पे ये आ चुकी है और अभी हम चलते हैं ईमेल के अंदर और यहाँ पे अगर हम रिफ्रेश करके देखेंगे तो आप देखिए मुझे coder BB का यहाँ पे ईमेल आया है और ये आया मुझे onboarding at the rate resend dot dev से और यहाँ पे हमारा मैसेज है, hey coder BB please confirm your account by clicking on the link given below. Now ये जो यूआरएल है इसका हम यूज करेंगे अपनी नेक्स्ट एपीआई के अंदर और मैं आपको बताऊंगा कि इसकी हेल्प से हम कैसे यहाँ पे हमारा जो अकाउंट है उसे कंफर्म कर सकते हैं। I know कि ये वीडियो बहुत ही लंबा हो गया और इसके अंदर मैंने बहुत सारी चीजें बताई, लेकिन पहला जो हमारा इनिशियल सेटअप था हमारा डेटाबेस का और वो सब सारे मॉडल वगैरह क्रिएट करना, उसमें इसका बहुत सारा टाइम गया और इसके अंदर हमारा रजिस्ट्रेशन का जो एपीआई है उसमें बहुत सारा टाइम लिया। लेकिन I know कि ये बहुत ही वर्थ होगा आप लोगों के लिए और अगर आपको लगता है कि आपके लिए वर्थ इट था तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और ये हमारा जो रजिस्ट्रेशन का एपीआई का जो काम है वो यहाँ पे सारा खत्म हो गया है और अभी हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे कि एक्चुअली में Confirmation API को कैसे क्रिएट करना है। तो अभी मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then happy coding.